हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात तो यूक्रेन में फंसे झारखंडियों की हेमंत सोरेन सरकार ने ली सूद, सरकार देगी टिकट का खर्च। यूक्रेन पर रूस के हमले से बिगड़ी हालत के कारण वहां पढ़ाई करने गए झारखंड के कई छात्र फंसे हुए हैं। रांची, गढ़वा, कोडरमा, लोहरदगा, पलामू, लातेहार, साहिबगंज और देवघर समेत अन्य जिलों के छात्र घर वापसी के लिए मदद की गुहार लगा रहे हैं। इसी बीच झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार अपने स्तर से उनकी सुरक्षित वापसी के लिए लगातार प्रयासरत है। राहत की खबर यह है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऐलान किया है कि यूक्रेन से वापस लौटने वालों के टिकट का खर्च राज्य सरकार उठाएगी। यूक्रेन में मेडिकल व इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे एक दर्जन से अधिक छात्र छात्राएं वहां फंस गए हैं और मदद की अपील कर रहे हैं। अपने परिजनों से वे लगातार संपर्क में हैं। परिजन भी जिला प्रशासन समेत सरकार से मदद की गुहार लगा रहे हैं। माएँ जो है ईश्वर की आराधना कर रही है ताकि उनके बच्चे सुरक्षित घर लौट सके। इसी बीच जिला प्रशासन व झारखंड सरकार ने मदद के हाथ बढ़ाए हैं। इसी बीच राहत की बात यह है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऐलान किया है कि यूक्रेन से वापस लौटने वालों के टिकट का खर्च राज्य सरकार उठाएगी। वहीं यूक्रेन में फंसे झारखंड के लोगों के लिए राज्य सरकार ने कंट्रोल रूम खोला है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लोगों से अपील की है कि वहां फंसे लोगों की सूचना कंट्रोल रूम को दे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सातवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा 11 से 13 मार्च तक, सातवीं से दसवीं जेपीएससी मुख्य परीक्षा 11 से 13 मार्च तक ली जाएगी। जेपीएससी ने तारीख की घोषणा कर दी है। परीक्षा राज्य भर में ली जाएगी, जो दो पालियों में आयोजित होगी। आयोग की अधिसूचना के अनुसार पहली पाली सुबह 10 से 1 बजे तक और दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर 2 बजे से 5 बजे तक ली जाएगी। 11 मार्च को पहली पाली में फर्स्ट पेपर एक और दूसरी पाली में द्वितीय पेपर ली जाएगी। 12 मार्च को पहली पाली में तृतीय पेपर और दूसरी पाली में चतुर्थ पेपर की परीक्षा होगी। वहीं 13 मार्च को पहली पाली में पंचम पेपर और दूसरी पाली में छठवें पेपर की परीक्षा होगी। बता दें कि हाईकोर्ट के आदेश के बाद जेपीएससी ने पीटी परीक्षा परिणाम को संशोधित कर जारी किया था, जिसके बाद फिर से मुख्य परीक्षा की तारीख घोषित की गई। आयोग की अधिसूचना के साथ ही जानकारी दी गई है कि प्रवेश पत्र जो है डाक के द्वारा नहीं भेजा जाएगा। अभ्यर्थियों को जो है आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की व्यवस्था की गई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में उग्रवादियों पर चौतरफा नकेल, लोहरदगा में पाँच पाँच लाख के इनामी गंझू सुदर्शन गिरफ्तार, पलामू में जेजेएमपी के छह अपराधी चढ़े हत्थे। झारखंड में सुरक्षा बलों ने उग्रवादियों पर चौतरफा नकेल कसना शुरू कर दिया है। लोहरदगा व लातेहार की सीमा पर चल रहे ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों ने पाँच पाँच लाख रुपए के इनामी नक्सली बालक गंझू और सुदर्शन को गिरफ्तार किया है। इसके पास से हथियारों का जखीरा बरामद किया गया है। पुलिस ने दावा किया है कि हथियारों की यह बरामदगी झारखंड गठन के बाद से सुरक्षा बलों को मिली अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी है। उग्रवादियों से तेईस हथियार मिले हैं, इसमें से उन्नीस हथियार इन्होंने पुलिस से लूटे थे। इससे पहले गिरिडीह में दो हज़ार में पीरटांड से उग्रवादियों से कुल 11 हथियार बरामद किए थे। वहीं दूसरी तरफ पलामू में प्रतिबंधित संगठन झारखंड जनमुक्ति परिषद के छह उग्रवादियों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। लोहरदगा में झारखंड पुलिस, सीआरपीएफ, झारखंड जगुआर तथा कोबरा बटालियन की ओर से चलाए गए ऑपरेशन में सुरक्षा बलों को लगातार सफलता मिल रही है। अगली बड़ी खबर की बात को तो फिर झारखंड हाईकोर्ट पहुंचा सातवीं जेपीएससी विवाद, संशोधित परिणाम को दी गई चुनौती। झारखंड लोक सेवा आयोग की ओर से संचालित की गई सातवीं जेपीएससी परीक्षा को लेकर विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। एक बार फिर यह मामला झारखंड हाईकोर्ट पहुंच गया है। कैलाश प्रसाद सहित अन्य की ओर से प्रारंभिक परीक्षा के संशोधित परिणाम के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में नई याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य वर्ग के लिए पंद्रह गुना परिणाम जारी करना जरूरी नहीं है। ऐसा करना झारखंड कंबाइंड सिविल सेवा परीक्षा नियमावली 2021 का उल्लंघन है। याचिका में यह भी कहा गया है कि पूर्व के पीटी के परिणाम में दिव्यांगजनों के लिए कट ऑफ निर्धारित किया गया था। संशोधित परिणाम में कोई कट ऑफ जारी नहीं किया गया है। बता दें कि संशोधित रिजल्ट पब्लिश करने की वजह से 406 चयनित अभ्यर्थी बाहर हो गए हैं, जिनकी ओर से याचिका दाखिल कर संशोधित परिणाम को रद्द करने की मांग की गई है। शनिवार को इस मामले में झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रविरंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई हुई। प्रार्थियों की ओर से अधिवक्ता चंचल जैन ने यह याचिका जो है दायर की है। वर्तमान में जेपीएससी संशोधित परिणाम के आधार पर मुख्य परीक्षा आयोजित करने की तैयारी में जुटी है। इसी बीच फिर यह मामला कोर्ट पहुंच गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो पलामू में अवैध बालू भंडारण के खिलाफ छापा, प्रशासन ने अशोका बिल्डकॉन के बेस कैंप में रखे गए माल को किया जब्त, एफआईआर दर्ज। पलामू में बालू के अवैध भंडारण के खिलाफ प्रशासन ने कड़ी कार्रवाई की है। जिला खनन पदाधिकारी आनंद कुमार ने अशोका बिल्डकॉन लिमिटेड के जो है लटपुरी गांव स्थित बेस कैंप में छापेमारी की। कैंप में अवैध तरीके से भंडारित करीब छह लाख सीएफटी बालू को जब्त कर लिया है। मोहम्मदगंज थाने में कंपनी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। इस संबंध में जिला खनन पदाधिकारी ने बताया है कि पूर्व मध्य रेल के डीडीयू डिविजनल अंतर्गत सोननगर से गढ़वा रोड तक थर्ड लाइन का कार्य चल रहा है। इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाली कंपनी अशोका बिल्डकॉन लिमिटेड बगैर डीलर लाइसेंस के अवैध तरीके से बालू का उठाव, भंडारण और प्रयोग कर रही थी। उन्होंने बताया कि पूर्व में भी छापेमारी कर कंपनी से इस संबंध में स्पष्टीकरण मांगा गया था। जवाब नहीं मिलने पर दोबारा कार्रवाई करते हुए प्राथमिकी दर्ज करने की कार्रवाई की गई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो गोड्डा में ट्रेन से कटकर दो लोग की मौत, रेलवे पटरी पकड़कर चल रहे थे वृद्ध। हंसडीहा गोड्डा पैसेंजर ट्रेन ने मारी टक्कर। झारखंड के गोड्डा जिले में शनिवार को दर्दनाक हादसा हुआ। इसमें दो वृद्ध लोग की मौत हो गई। घटना पोड़ियाहाट थाना क्षेत्र में हुई है। मरने वालों की पहचान बहत्तर वर्षीय कैलाश शाह तथा सत्तर वर्षीय महेंद्र शाह के रूप में की गई है।
दोनों पोड़ियाहाट बाजार के रहने वाले थे। दोनों एक निजी काम से रेलवे की पटरी पकड़कर जा रहे थे। इसी दौरान हंसडीहा गोड्डा पैसेंजर ट्रेन ने इन्हें अपनी चपेट में ले लिया। दुर्घटना में इनके शरीर के दो हिस्से हो गए। घटना की जानकारी मिलने के बाद रेलवे पुलिस व रेलवे सुरक्षा बल के अधिकारियों की टीम मौके पर पहुंची। दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो रूस यूक्रेन संघर्ष पर झारखंड चिंतित। स्टेट माइग्रेंट कंट्रोल रूम ने जारी की लिस्ट। कुल जो है छियासी लोग यूक्रेन में फंसे, सबसे अधिक रांची के तेईस। रूस यूक्रेन संघर्ष में Jharkhand state migrant control room में एक लिस्ट जारी की है, जिसमें झारखंड के अलग अलग जिलों से कुल छियासी लोग यूक्रेन में फंसे हैं। इसमें बोकारो के तीन, चान्हो के दो, देवघर के एक, दुमका के दो, पूर्वी सिंहभूम के दस, गढ़वा के तीन, गोड्डा के सात, हजारीबाग के सात, खूंटी के एक, कोडरमा के एक, लातेहार के दो, पलामू के दो, रामगढ़ के दो, रांची के तेईस, साहेबगंज के ग्यारह और पश्चिमी पश्चिमी चंपारण के एक और अन्य जगहों के चार लोग हैं जो फंसे हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो गढ़वा में दर्दनाक हादसा। सेल टाउनशिप इलाके में बिल्डिंग से ईंट छड़ चोरी करने गए चार लोगों पर गिरा मलबा, एक नाबालिग की मौत, तीन घायल। गढ़वा जिले के भवनाथपुर इलाके में शनिवार को दर्दनाक हादसा हुआ है। सेल के टाउनशिप परिसर में बिल्डिंग की ईंट व छड़ चुराने गए चार लोग दुर्घटना के शिकार हो गए हैं। इसमें एक नाबालिग बच्चे की मौत हो गई है, वहीं एक वयस्क समेत दो बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। बताया जा रहा है कि इलाके में खाली पड़ी बिल्डिंग से कुछ स्थानीय लोग लगातार ईंट व छड़ की चोरी करते हैं। इसी दौरान शनिवार को अचानक एक घर का मलबा इन लोगों के ऊपर गिर गया। मरने वाले बच्चे की पहचान 12 वर्षीय अजीत कुमार के रूप में की गई है। वहीं दुर्घटना में दिलीप कुमार यादव 45 वर्षीय, वहीं सनी कुमार 10 वर्षीय व ऋषु कुमार 8 वर्षीय घायल है। घायलों को भवनाथपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में प्राथमिक उपचार के लिए भेजा गया है। प्राथमिक उपचार के बाद दिलीप कुमार यादव को जो है गढ़वा रेफर किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो बाबा बैद्यनाथ मां पार्वती मंदिर के शिखर से खुलेगा पंचशूल, महाशिवरात्रि से जुड़ी है परंपरा। झारखंड के देवघर जिला में स्थित बाबा बैद्यनाथ के मंदिर में महाशिवरात्रि से पहले पंचशूल की साफ सफाई करने की विशेष परंपरा है। इसलिए आज रविवार को बाबा भोलेनाथ एवं मां पार्वती मंदिर के शिखर से पंचशूल को उतारा जाएगा। पंचशूल की सफाई करने के बाद महाशिवरात्रि से पहले यानी सोमवार को विशेष पूजा के बाद उसे शिखर पर चढ़ा दिया जाएगा। रविवार दोपहर तीन बजे के बाद बाबा मंदिर एवं मां पार्वती मंदिर के शिखर से पंचशूल को उतारा जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात तो यूपी में झारखंड के स्टार प्रचारक रघुवर निशिकांत ने की चुनावी सभा, दीपक प्रकाश भी जाएंगे।
उत्तर प्रदेश के आखिरी दो चरणों के विधानसभा चुनाव में झारखंड के राजनेताओं ने ताकत झोंक दी है। झारखंड से स्टार प्रचारक यूपी पहुंच रहे हैं। पूर्व सीएम रघुवर दास और गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे यूपी में चुनाव प्रचार और जनसंपर्क अभियान में शामिल हो रहे हैं। वहीं एक दो दिनों में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश भी यूपी जाएंगे। रघुवर दास ने शनिवार को आलापुर विधानसभा क्षेत्र के बीजेपी प्रत्याशी त्रिवेणी राम के लिए जो है मदोनिया बाजार में जनसंपर्क अभियान चलाया। उन्होंने कहा कि मतदाताओं में डबल इंजन सरकार को लेकर काफी उत्साह है। मोदी योगी की जोड़ी ने प्रदेश में जो कार्य किया है उससे जनता काफी खुश है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो 1932 की खतियान वाली नियोजन नीति लागू होने तक जारी रहेगा संघर्ष। अमित झारखंड खतियान संघर्ष मोर्चा के बैनर तले शनिवार को गोड्डा शहर के शहीद स्तंभ परिसर में आयोजित प्रज्ञा सभा में बोलते हुए दिल्ली के पूर्व झामुमो विधायक अमित महतो ने कहा है कि राज्य में 17 सालों तक भाजपा और आंसू का शासन रहा। दो साल पूर्व जब झामुमो गठबंधन की सरकार बनी तो चुनावी घोषणा पत्र में 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति लागू करने की बात कही गई, लेकिन सरकार गठन के बाद इसे अमल में नहीं लाया जा रहा है। इस कारण ही झामुमो से इस्तीफा देकर जनता की अदालत में आया हूं। कहा कि 1932 खतियान वाली नियोजन नीति लागू होने तक उनका संघर्ष जारी रहेगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो टेबो घाटी में बस व सवारी गाड़ी में जोरदार टक्कर, सात गंभीर रिम्स रेफर। चक्रधरपुर बंदगांव प्रखंड के टेबो थाना के हेसाडी सीआरपीएफ कैंप के पास राधेश्याम बस एवं सवारी गाड़ी में जोरदार टक्कर हो गई, जिसमें सात लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। जानकारी के मुताबिक चाकी बाजार से सवारी गाड़ी बंदगांव की ओर जा रही थी, जबकि राधेश्याम बस बंदगांव से चक्रधरपुर की ओर जा रहा था। सवारी गाड़ी तीखे मोड़ में अत्यधिक सवारी होने के कारण वह गाड़ी को संतुलित नहीं कर पाया और राधेश्याम बस से टकरा गया, जिससे सवारी गाड़ी में बैठे सात लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। अगली बड़ी खबर की बात तो लालू प्रसाद की अब ठीक नहीं होगी किडनी, लाइफस्टाइल बदलने की डालनी होगी आदत। लालू प्रसाद की तबीयत में कोई खास सुधार नहीं देखा जा रहा है। उनकी किडनी 80 प्रतिशत तक खराब हो चुकी है, जिसमें अब सुधार संभव नहीं है। लालू प्रसाद को 20 प्रतिशत काम कर रहे किडनी के साथ ही अब रहना होगा। किडनी के ई जो है जीएफआर रिपोर्ट 18 फरवरी को आई थी, जिसके बाद उन्हें दवा के सहारे ही अभी रखा जा रहा है। उनका इलाज कर रहे मेडिसिन विभाग के एचओडी डॉक्टर विद्यापति बताते हैं कि लालू प्रसाद की किडनी अब रिकवर नहीं कर सकती है। किडनी और लीवर अगर डैमेज हो जाता है तो उसकी रिकवरी होने की उम्मीद बहुत कम होती है। अगली बड़ी खबर की बात को तो राज्यपाल ने झारखंड में लाह बोर्ड के गठन का दिया संकेत। देश में सबसे ज्यादा लाह उत्पादक राज्य है झारखंड। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि झारखंड में लाह आजीविका का बहुत बड़ा स्रोत है। वे लाह के विकास के लिए वे राज्य में लाह बोर्ड के गठन का प्रयास करेंगे।
राज्यपाल शनिवार को नामकुम स्थित भारतीय प्राकृतिक राल एवं गोंद संस्थान द्वारा आयोजित किसान मेला सह कृषि प्रदर्शनी कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा है कि भारतीय प्राकृतिक राल एवं गोंद संस्थान कृषि अनुसंधान में लगे देश के पुराने संस्थानों में से एक है। इस संस्थान को जो है प्राकृतिक राल एवं गोंद के उत्पादन को जो है प्रोत्साहित करने तथा प्रोसेसिंग द्वारा इनके प्रयोग में बढ़ोतरी है तो निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। भारत लाह का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। हमारे देश में हर वर्ष लगभग बीस हजार टन लाख का उत्पादन होता है एवं इसका करीब पैंसठ प्रतिशत हिस्सा दुनिया के विभिन्न देशों को जो है निर्यात किया जाता है। वही झारखंड देश का सबसे बड़ा लाह उत्पादक करने वाला राज्य है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो खूंटी में पुलिस ने इकतीस एकड़ में लगी अफीम की खेती को किया नष्ट, तीन किसान गिरफ्तार। खूंटी जिले में अफीम की खेती और खेती करने वालों के खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई तेज कर दी है। इसी सिलसिले में तीन किसानों को गिरफ्तार किया गया है। शनिवार को मुरहू थाना क्षेत्र के बरकेला गांव में तेरह एकड़ में लगी अफीम नष्ट करते हुए एक किसान को अफीम की खेत से गिरफ्तार किया गया है। साथ ही खूंटी थाना के भंडरा और कांकी में छः एकड़, अड़की के तयगुटू में छः एकड़ और मारंगहादा थाना क्षेत्र के जुरदाग और ओमटो गांव में छः दशमलव पाँच एकड़ में लगी अफीम की खेती को पुलिस ने नष्ट किया है। मुरहू और मारंगहादा थाना क्षेत्र के अलग अलग जगहों से तीन किसानों की गिरफ्तारी हुई है, जिनके नाम जो है राम मुंडा, सुखलाल मुंडा और सुंदर सिंह हैं, जो मुरहू के बारकेला के रहने वाले हैं। तीनों पर मामला दर्ज करते हुए पुलिस ने जेल भेज दिया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो वरिष्ठ नागरिकों के लिए योग विभाग की निःशुल्क कार्यशाला एक से रांची विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ योग की ओर से वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक महीने की निःशुल्क योग कार्यशाला आयोजित की जा रही है। कार्यशाला एक से तीस मार्च तक आयोजित है। इसका समय सुबह छः से सात बजे तक है। जो वरिष्ठ नागरिक इस निःशुल्क कार्यशाला में सम्मिलित होना चाहते हैं, विभाग कार्यालय से संपर्क करें और रजिस्ट्रेशन 28 फरवरी तक करा लें। प्रतिभागियों की संख्या सीमित है। यह जानकारी विभाग के निदेशक जो है डॉक्टर टुलू सरकार ने दी है। इस संबंध में विशेष जानकारी के लिए Vikas Kumar seven four six two eight three two three one three, वही Manish Kumar nine six nine three six one two five nine six से संपर्क किया जा सकता है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो परीक्षाओं की सूची से क्षेत्रीय भाषाओं को हटाने को लेकर विद्यार्थियों ने किया प्रदर्शन। बड़ी संख्या में युवा शनिवार को पलामू के मेदिनीनगर में सड़कों पर उतरे। युवाओं की टीम ने राज्य सरकार द्वारा असंवैधानिक भाषा आधारित नियोजन नीति के तहत राज्य की परीक्षाओं से हिंदी, मगही और भोजपुरी को बाहर किए जाने के विरोध में आंदोलन किया। युवाओं का जन सैलाब रेडमा माइनर से मार्च करते हुए छामुहान चौक पहुंचा। इस बीच उपायुक्त कार्यालय पहुंचते हुए उपायुक्त को राज्यपाल के नाम ज्ञापन भी दिया। विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे आशीष भारद्वाज ने कहा है कि राज्य सरकार ने परीक्षाओं की सूची से क्षेत्रीय भाषाओं को हटा दिया है, यह उचित नहीं है। इससे हमारी जो है जुबान ही छीन ली है। हमारे बच्चे किस भाषा में परीक्षा देंगे? जब हमसे हमारी जो है मातृभाषा ही लूट लिया गया है तो विद्यार्थियों का भविष्य जो है अंधकारमय हो गया है। वह सरकार की इस नीति को जो है कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो एक सप्ताह में भत्ता नहीं मिला तो बड़ा आंदोलन। अध्यक्ष आवास व चिकित्सा भत्ता के लिए गोड्डा कॉलेज परिसर में गोड्डा कॉलेज शिक्षक संघ का धरना नौवें दिन भी जारी रहा। हालांकि शनिवार की शाम प्राचार्य के आश्वासन के बाद तत्काल एक सप्ताह के लिए आंदोलन स्थगित कर दिया गया है। विश्वविद्यालय की ओर से हुई वार्ता के आधार पर ऐसा निर्णय लिया गया है। इस दौरान धरना पर बैठे संघ के सभी सदस्यों के समक्ष आवासीय एवं चिकित्सा भत्ता के भुगतान नहीं होने के संबंध में विस्तृत रूप से चर्चा की गई है। इसकी जानकारी गोड्डा कॉलेज शिक्षक संघ के अध्यक्ष विवेकानंद सिंह ने दी है। अगली बड़ी खबर की बात तो यूक्रेन में फंसे साहिबगंज के तीन छात्र पैदल पोलैंड रवाना। यूक्रेन में फंसे साहिबगंज के तीन छात्र पैदल ही पोलैंड रवाना हो गए हैं। करीब 20 किलोमीटर की पैदल यात्रा के बाद पोलैंड की सीमा में पहुंचे। यहां से स्वदेश के लिए फ्लाइट पकड़ेंगे। तीनों मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए वहां गए थे। इनमें जो है राजमहल, उधवा व बरहड़वा के एक एक छात्र हैं। राजमहल के जो है पांचू टोला के मो मनिरुद्दीन शेख उर्फ मुन्ना डॉक्टर ने अपने पुत्र जो है अशफाक अहमद को यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई के लिए बीते नवंबर में भेजा था।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।